हाय बच्चों, तो हमने मिक्स फ्रैक्शन को इम्प्रॉपर फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना सीखा और अब यहाँ पर हम लोग ठीक उलट काम करेंगे। For example there is a number 18 oblique 5, ये एक इम्प्रॉपर फ्रैक्शन है because numerator बड़ा है डिनोमिनेटर छोटा है। अब इसको हमें एक एक मिक्स फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना है। कन्वर्ट करने का तरीका क्या रहेगा, हम लोग यहाँ पर 18 को जो डिविडेंड है 5 से डिवाइड करने की कोशिश करेंगे। So 5 1 5, 5 2 10 and 5 3 15. So it will go for 3 times and it will remain 15, and 18 minus 15 is 3. Here it will be 0, right? So now be careful. जितनी बार, यानी कि 5 का जो डिवीजन आप कर रहे हो 18 में, तो तीन बार तो पूरा पूरा चला जाएगा ना, 3 टाइम्स पूरा पूरा चला जाएगा डिवीजन, तो ये होल नंबर हो गया, this is the whole number, right. ये जो फिगर है जो यहाँ पे आता है, जिसको हम लोग क्वोशेंट भी कहते हैं, ये फिगर यहाँ पर होल नंबर की तरह आ जाएगा। 3 प्लस ये तो ये फ्रैक्शन नहीं बचा, अब फ्रैक्शन क्या बचा, जो रिमाइंडर है यहाँ पे 3, ये डिनोमिनेटर कन्वर्ट हो जाएगा और ये जो 5 है वो नीचे हमेशा उतना रहेगा। आप देखिए 18 ऑब्लिक 5 को हमने इस तरीके से कन्वर्ट कर दिया, जिसको कि अगर आप मिक्स फ्रैक्शन के तौर पे लिखेंगे तो ये आएगा 3 oblique 3 oblique 5, 3 and 3 3 3 over 5। तो क्वेश्चन is ये सब हो क्या रहा है, या थोड़ा सा मुश्किल हो रहा है समझने में, मुझे भी थोड़ा सा मुश्किल हो रहा है कि आप इसको कैसे समझोगे। तो मैं इसको थोड़ा सा आपको एक्सप्लेन करने की कोशिश करता हूँ कि हम लोग कर क्या रहे हैं। देखिए, कोई भी फ्रैक्शन जब होता है, जैसे हम कोई फ्रैक्शन लेते हैं 1 ओवर 3, सिंप्लिसिटी के लिए हम लोग इसको आ, मान लेते हैं, let's say 1 over 2 कर लेते हैं इसको, सो that कि एक एग्जाम्पल आप समझें इसको। 1 ओवर 2 इसका मतलब ये था कि आ, अगर हमारे पास एक let's say कुछ भी है, एक स्क्वायर केक है, तो इसका हमें आधा हिस्सा मिला, राइट। अब अगर हम क्या करें, 1 ओवर 2 में, इसी में, राइट, इसी में हम क्या करें, ऊपर 2 का मल्टीप्लाई कर दें और नीचे भी 2 का मल्टीप्लाई कर दें, तो इसका मतलब क्या होगा, 2 1 जो 2, नीचे का क्या मतलब हुआ, 2 2 जो 4, यानी कि दो चीज़ों को चार हिस्सों में बांटना है, राइट। तो अब हम यहाँ पे दो चीज़ें बना लेते हैं, दो, एक ही हो गई और एक ये हो गई, और इसको हमने चालीस में बांट दिया। तो जो एक हिस्से का साइज होगा वो कितना होगा, कितना होगा। अब आप देखिए जो पहले वाले केस में था, यानी कि ये रिप्रेजेंटेशन था वन ऑब्लिक टू का, और ये जो रिप्रेजेंटेशन है ये रिप्रेजेंटेशन है टू ऑब्लिक फोर का। लेकिन एक हिस्सा जो है वन ऑब्लिक टू यानी कि ये छोटा वाला हिस्सा, टू ऑब्लिक फोर यानी ये छोटा वाला हिस्सा, right, this is sorry sorry this is one one oblique four, यहाँ पे दो हिस्से चाहिए हमें, right. So now we see यहाँ पे दो, दो के हमने चार हिस्से किए, राइट, और उसका हाफ आपको यहाँ मिल गया, यहाँ भी आपको हाफ मिल गया। अगर आप गौर से देखें तो यहाँ पे अगर सौ रुपये होते तो आपको फिफ्टी रुपीज़ मिलते हैं, राइट। यहाँ पे अगर दो सौ रुपये होते तो आपको सौ रुपये मिलते हैं, आधा मिलता, यानी जितना अमाउंट है उसका आधा मिलता, हाफ द फ्रैक्शन। इसको मत भूलिएगा, ये फ्रैक्शन कोई पर्टिकुलर अमाउंट नहीं होता है, दस या पाँच रुपए, आधा होता है, यानी कि वन ऑब्लिक टू और टू ऑब्लिक फोर का मीनिंग एक होगा, दोनों में कोई फर्क नहीं होगा। आई होप आपकी समझ में आ रहा है, राइट। सो अब हम लोग करते क्या है कि जो होल नंबर्स होते हैं, मिक्स फ्रैक्शन होता है, उसको हम लोग लिखते हैं थ्री एंड टू ओवर फाइव इस तरीके से, राइट। तो इसको हम इस तरीके से भी लिख सकते हैं, three plus two over five, right. Now आप इसमें ध्यान दीजिएगा, इसी को हम लोग चेंज करके ऐसे भी लिख सकते, लिख सकते, लिख सकते, लिख, इसको लिख सकते हैं। थ्री में हम अगर वन का डिवीजन कर दें तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, but now it becomes a fraction, लेकिन इसका वैल्यू वही होगा, यानी कि किसी भी होल नंबर में ये होल नंबर है, ये फ्रैक्शन है, लेकिन इसकी वैल्यू होल नंबर के बराबर ही होगी, सब जानते हैं। But five oblique two is not equal to five, क्योंकि वो उसका हाफ हो गया, right. So here it is three oblique one plus two over five. अब अगर हम ये करें कि इसमें ऊपर फाइव का मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई, मल्टीप्लिकेशन कर दें और नीचे भी मल्टीप्लिकेशन कर दें फाइव फाइव का, ये हम पहले ही प्रूफ कर चुके हैं कि किसी भी फ्रैक्शन में ऊपर और नीचे अगर एक ही नंबर से मल्टीप्लिकेशन किया जाए तो उसकी वैल्यू पर कोई फर्क नहीं पड़ता है, right. So this would become how much, five three जा Fifteen over five plus two over five. यहाँ पे आप देखें दोनों के डिनोमिनेटर बराबर हैं, तो जब दोनों के डिनोमिनेटर बराबर होंगे तो ऊपर को आप सम कर सकते हैं। तो fifteen plus two it becomes seventeen over five. हम्म, अब मैं आपको यहाँ से एक आगे की स्टेप का एक सुपरविजन दे रहा हूँ कि कभी भी Fractions में आपको सम करना है या सब्सट्रैक्शन करना है, ध्यान ध्यान करिएगा, मैंने अभी मल्टीप्लिकेशन और डिवीजन की बात नहीं की है, सम या सब्सट्रैक्शन माइनस की बात कर रहा हूं। या तीसरी चीज हो सकती है कि बड़ा कौन है, बड़ा या छोटा कौन है, दो में। ये सारे काम करने के लिए ऑलवेज रिमेंबर, आप क्या रिमेंबर रखेंगे, रिमेंबर करेंगे, याद करिएगा, ये बहुत मैं बड़े बड़े लेटर्स में लिख रहा हूं कि Fractions का डिनोमिनेटर डिनोमिनेटर मस्ट बी इक्वल। अगर दो Fractions के डिनोमिनेटर में फर्क है तो आप ये कभी नहीं बता पाएंगे कि वो फ्रैक्शन कौन सा फ्रैक्शन बड़ा है, कौन सा फ्रैक्शन छोटा है, उसको सम कैसे करें, उसको माइनस कैसे करें, कभी नहीं कर सकते। तो इन सारे कामों को करने के लिए हर हालत में डिनोमिनेटर को बराबर करना पड़ता है। डिनोमिनेटर को बराबर कैसे किया जाता है डिफरेंट डिफरेंट Fractions के लिए, यह हम लोग अगले प्रेजेंटेशन में डिस्कस करेंगे।